पंद्रह अगस्त को भारतीय स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। इस बार अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया गया, क्योंकि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आज़ाद हुआ था, अंग्रेज़ों के चंगुल से मुक्त हुआ था। पंद्रह अगस्त को इस बार की जो थीम रखी गई, विकसित भारत एट द रेट दो हज़ार सैंतालीस, ये आधिकारिक थीम थी भारत सरकार की तरफ़ से जो रखी गई। प्रधानमंत्री modi ने प्रधानमंत्री के रूप में लगातार ग्यारहवीं बार लाल किले से संबोधन किया। मोर्ने मॉर्कल दक्षिण अफ्रीका के पूर्व तेज गेंदबाज हैं। इनको भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम का मुख्य गेंदबाजी कोच नियुक्त किया गया। मुख्य कोच कौन है? गौतम गंभीर है। गेंदबाजी कोच कौन रहेगा? मोर्ने मॉर्कल। एमपॉक्स, जिसको मंकी पॉक्स भी कहते हैं, वायरस जनित एक बीमारी है और बहुत भीषण रूप से फैल रही है इस समय अफ्रीका में। तेरह देशों में फैली थी इस वर्ष। अभी बहुत तेज़ी से इसका जो नया वेरिएंट आया है, जिसका, जिसको क्लैड आई बी कहा जा रहा है, बहुत ही घातक है। और इसी वजह से विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा वैश्विक स्वास्थ्य आपातकाल घोषित कर दिया गया है। इसके पूर्व क्लैड वन और क्लैड टू देखे गए थे, जो कि कम घातक थे। ये नया क्लैड जो है बहुत घातक है और आने वाले समय में अगर इसका, इसको रोका नहीं गया, लोग जागरूक नहीं हुए, तो हो सकता है कि आने वाले जो वेरिएंट हैं पूरे विश्व के लिए खतरा हो जाए। यही चीज़ है जो देखते हुए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने वैश्विक आपातकाल घोषित कर दिया है। अफ्रीकी देशों में इस बीमारी को पहली बार देखा गया था। मानव में सबसे पहली बीमारी 1970 में मध्य और पूर्वी अफ्रीकी देशों में देखी गई थी। गोविंद मोहन नए केंद्रीय गृह सचिव नियुक्त हुए हैं। अजय भल्ला की यह जगह लेंगे। कौन? गोविंद मोहन। राहुल नवीन ईडी प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक नियुक्त हुए हैं। तो अब नेतृत्व कौन करेंगे ईडी का? राहुल नवीन। श्रीथा थावीसिन थाईलैंड के पूर्व प्रधानमंत्री थे। हाल ही में रिश्वत मामले में, रिश्वत मामला मतलब इन्होंने रिश्वत नहीं लिया था, एक इनके पार्टी के थे, उन, वो जेल चले गए थे रिश्वत मामले में। हालाँकि रिश्वत मामला साबित नहीं हो पाया था, लेकिन वहाँ के संविधान के अनुसार ये उल्लंघन था संविधान का, नैतिक दृष्टि से उल्लंघन था। तो वहाँ का जो कानून कहता है नैतिकता का बहुत पालन कराया जाता है, वहाँ पे राजनेताओं से नैतिकता की अपेक्षा करता है जो देश चलाते हैं। तो उसका उल्लंघन करने के कारण वहाँ की संवैधानिक अदालत ने इनको पद से हटा दिया था। तो एक व्यक्ति जो रिश्वत मामले में जेल गया है और उसको कैबिनेट का अपने सदस्य बना दिया, इस वजह से वहाँ की अदालत ने प्रधानमंत्री को बर्खास्त कर दिया, पद से हटा दिया। ठीक। जल प्रौद्योगिकी केंद्र भारत व इजराइल के द्वारा कहाँ पर? आईआईटी मद्रास में इसको स्थापित करने के लिए संयुक्त समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं। तो भारत किसके सहयोग से? इसराइल के सहयोग से। कहाँ पर? आईआईटी मद्रास में जल प्रौद्योगिकी केंद्र स्थापित करेगा। नई दिल्ली, यहाँ केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान जो कि कृषि और कल्याण मंत्री हैं भारत के, इनके द्वारा राष्ट्रीय कीट निगरानी प्रणाली एनपीएसएस का उद्घाटन किया गया। कहाँ? नई दिल्ली में। भारत में तीन नए रामसर स्थल खोज लिए गए हैं, मतलब <laughs> खोज क्या, तीन नए रामसर स्थल घोषित कर दिए गए हैं, कुल अब पचासी हो गए हैं। इसके पहले दो बिहार में जो हमने बताया था, अभी हाल ही में वो दो जुड़े थे तो बयासी हो गए थे, तीन और जुड़ गए, पचासी हो गए। कौन कौन? नंजरायण नंजरायण पक्षी अभ्यारण्य और काजू वैली पक्षी अभ्यारण्य, ये दोनों तमिलनाडु के हैं, और एक तवा जलाशय मध्य प्रदेश में स्थित है। ये तीन नए जुड़ गए, अब कुल पचासी हो गए। पूरा आपको याद रहना चाहिए कहाँ पर कौन सा और किसको रामसर स्थल घोषित किया जा चुका है। गौरव, ये एक हज़ार किलोग्राम का लॉन्ग रेंज, लंबी दूरी का ग्लाइडेड बम है। डीआरडीओ के द्वारा इसका सफल परीक्षण हाल ही में किया गया है। जो टारगेट चिन्हित किया गया था उसको सफलतापूर्वक इसने भेद दिया। अभ्यास मित्र शक्ति भारत और श्रीलंका का संयुक्त सैन्य अभ्यास है। इसका दसवां संस्करण श्रीलंका में मदुरु ओया नामक स्थान पर आयोजित हुआ। लोकार्नो जो कि स्विट्जरलैंड में स्थित है, यहाँ पर लोकार्नो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल में भारतीय अभिनेता शाहरुख खान को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड या Locarno film festival achievement award या जिसको कैरियर लेपर्ड कहते हैं, इससे सम्मानित किया गया और इस सम्मान से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय अभिनेता बन गए हैं। टीवी सोमनाथन बहुत महत्वपूर्ण है, भारत के नए कैबिनेट सचिव नियुक्त किए गए हैं। कौन? टीवी सोमनाथन। एनआईआरएफ 2024 राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क जो कि इसका नौवां संस्करण है, 2015 में पहली बार शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जारी हुआ था। शिक्षा मंत्रालय ही इसको जारी करता है। पांच मुख्य श्रेणियां, हालांकि कई सारी श्रेणी हैं लेकिन पांच मुख्य श्रेणियां हैं जिनसे प्रश्न आ सकते हैं। विश्वविद्यालय श्रेणी, कॉलेज श्रेणी, इंजीनियरिंग श्रेणी, प्रबंधन और फार्मेसी श्रेणी। इसके अलावा चिकित्सा आदि श्रेणियों में भी यह आता है। समग्र श्रेणी में भी रैंकिंग दी जाती है। इस बार तीन नई कैटेगरी जोड़ी गई, ये महत्वपूर्ण है। कौन कौन? राज्य विश्वविद्यालय, कौशल विश्वविद्यालय और ओपन विश्वविद्यालय। समग्र श्रेणी में पहला स्थान आईआईटी मद्रास का है। विश्वविद्यालय श्रेणी में पहला स्थान आईआईएससी बेंगलुरु का है। कॉलेज श्रेणी में पहला स्थान हिंदू कॉलेज दिल्ली का है। इंजीनियरिंग श्रेणी में पहला स्थान आईआईटी मद्रास का है। शोध संस्थान में पहला स्थान आईआईएससी बेंगलुरु का है। प्रबंधन मैनेजमेंट में आईआईएम अहमदाबाद पहले स्थान पे है। फार्मेसी श्रेणी में पहले स्थान पे जामिया हमदर्द दिल्ली है।
चिकित्सा श्रेणी में पहले स्थान पे एम्स नई दिल्ली, ओपन विश्वविद्यालय श्रेणी में इग्नू, जो Indira Gandhi national open university है, पहले स्थान पे है। कौशल विश्वविद्यालय श्रेणी में सिम्बोसिस विश्वविद्यालय पुणे में स्थित है, इसका पहला स्थान है। राज्य विश्वविद्यालय की श्रेणी में अन्ना विश्वविद्यालय तमिलनाडु चेन्नई में स्थित है, इसका पहला स्थान है। नीलकुरिंजी बैंगनी रंग के फूलों की एक प्रजाति है। बारह वर्ष में एक बार ये फूल खिलता है, इसलिए काफ़ी चर्चित रहती है और वहाँ की जैव विविधता जहाँ पर पाई जाती है, वहाँ की जैव विविधता की दृष्टि से, पारिस्थितिकी की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण इसको माना जाता है। इसको वैज्ञानिक नाम इसका स्ट्रोबिलेंथेस कुंथियाना भी है। कुंथियाना भी स्थानीय लोग उसको कहते हैं। आईयूसीएन रेड लिस्ट में संकटग्रस्त प्रजाति के रूप में इसको शामिल किया गया है। ठीक है, इसलिए चर्चा में आया है। अभी हाल ही में शामिल किया गया, पहली बार इसको इस लिस्ट में शामिल किया गया है। और किसमें शामिल किया गया? संकटग्रस्त प्रजाति के रूप में। यह एक फूलदार झाड़ी है, विशेषतः पश्चिमी घाट में पाई जाती है, मुख्यतः सबसे ज़्यादा केरल में यह पाई जाती है, शोला वनों में। अपने विशेष फूल चक्र के लिए, जो कि बारह वर्ष में एक बार यह खिलता है, इसके लिए जानी जाती है और जैविक विविधता की दृष्टि से काफ़ी इसका महत्व है। नील कुरंजी। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।